जितने भी हमारे टेलर भाई हैं उनिके लिए मैं आज एक ऐसा टिप्स देने वाला हूँ जिससे कि बारिस की मौसम में जो एक प्रोब्लम आती है ओ अभी तक आपने उस पे ध्यान नहीं दिया होगा या तो आपको ज्यादा तर्स लोग बताये नहीं होगे या आपको इस ब आगे दिखाता हूँ देखिए मैं ने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यह जो प्रोब्लम है वह ज़्यादा तर्स में ही होता है बारिस की मौसम जब होती है और लागातार जब बारिस होती है तब यह प्रोब्लम आता है जब भी आप सुभ़वा पहली बार काम करने जाते हैं मसीन पर या टेवल पर कटिंग करने जाते हैं तो क्या होता है कि टेवल पर कटिंग करने जाए तब चाहे मसीन पर कपरा सिलाई करने जाए तब सुबह सुबह पहली टाइम तो क्या होता है कि कप्रा जो है ऐसे छहलता नहीं है, ऐसे नहीं छहलता है, क्या होता है, इसमें पकर लेता है, कप्रा जो है इसमें पकरता है, क्यूं पकरता है, क्यूंकि बारिस की होजा से ये टेवल भी हमारा नम होता है, सिमसिमा हो जाता है, पानी की अंस हो जाती है इस जिसके कारण कप्रा जो है हमारा ये टेवल में या मशीन की पाटिये में सटने लगते है इस तरीके से तो इसको अब कैसे ठीक करना है जो इस तरीक से कप्रा सटे नहीं और अच्छे से ऐसा चाहलना चाहिए कप्रा मशीन पर तब ही आप अच्छे से कटिंग भी कर पाएंगे अच्छे से सिल भी पाएंगे इसके लिए आपको क्या करना है ध्यान दीजिएगा पहला तरीका यह है कि आप ग्यहूं की आटा ले लिजिए ग्यहूं की आटा जो है वह आटा ले लिजिए और ऐसे हर जगा पर ऐसा छिरक आपके शृखोर एक ये पुर्वास के दिखे लूट उए पर 70 ब और अपको आपको एक वापने की बादुआशेचह एक चीन सी पर醒 सी अधे और रारेद्य मेंुए आपका टेवल एक या आपका टेवल एक आपक depends qaw free हो जाएगा है फिर आपको कप्रे को यहां पे च्हलाने में मसीन पे सिलाई करने में कोई भी दिकत नहीं होगा दूसरा तरीका क्या है कि आपको एक पाउडर का डबा रखना है और उस पाउडर मारना है दोनों तरीके शेम है और दोनों आसान तरीक offers इस तरीके से powder इस पे लगा देना है और powder लगाने के बाद फिर से आपको ऐसे ऐसे करके अच्छे से सभी जगह पे जहाँ जहाँ पे नमी दिख रहा है यानि जहाँ जहाँ पे कपरा सट रहा है वहाँ पे इस तरीके से आपको मार देना है ऐसे करने से क्या होगा कि ये था या नहीं था या आपको इससे पहले किसी ने बताया था या नहीं बताया था या आप इस प्रोब्लम पे गौर किये थे पहले या नहीं किये थे तो आज की वीडियो यहें पर समाप्त होता है फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद